प्रेम, प्रेम क्या है? आजकल बहुत ही हल्का शब्द हो गया है प्रेम। प्रेम की परिभाषा बदल सी गई है। प्रेम वो प्रेम नहीं है जो प्रेम हम आजकल कर रहे हैं, आजकल हम समझ रहे हैं। एक छोटी सी घटना अभी हम सब देख ही रहे हैं, देखा ही है कि एक नोएडा की घटना है ये कि एक शिवनागर यूनिवर्सिटी में एक एक लड़का है जो एक लड़की से बहुत प्रेम करता था। उस लड़के का नाम उस लड़के का नाम अनुज है, उस लड़के का नाम अनुज है और लड़की का नाम स्नेहा। लड़के ने पहले लड़की को गोली मारी, उसके बाद अपने आप को मारकर अपने आप को ख़त्म कर लिया। क्या ये प्रेम है? उसने करीब 20-22 मिनट की एक वीडियो बनाई थी जिसको अपने गूगल ड्राइव में डाला था और उसके बाद उसने अपने आप को गोली मारकर सुसाइड कर लिया। उसका कहना था कि वो उस लड़की से बहुत बेपनाह प्रेम करता था। उस लड़की ने उसको धोखा दिया तो उस धोखे को वो बर्दाश्त नहीं कर पाया। किसी और लड़के के साथ वो रिलेशन में चली गई तो उसको ये बर्दाश्त नहीं हुआ कि जिसको मैंने बेपनाह प्रेम किया, जिसके ऊपर मैंने सब कुछ अपना न्यौछावर किया, वो किसी और के साथ कैसे हो सकती है। और ये सोचकर वो जाता है, वो उस लड़की को गोली मार देता है और अपने आप को भी मार लेता है। क्या यही प्रेम है? प्रेम आजकल हम एक दूसरे को बांधने लगे हैं प्रेम में। प्रेम कुछ और ही समझते हैं। प्रेम आ, हम बोले तो आ, ये जो फिल्मी दुनिया है इसने खासकर इस प्रेम की परिभाषा बदल दी है पूरी। प्रेम प्रेम किसी को धोखे में रखना प्रेम नहीं होता। आजकल प्रेम क्या है? प्रेम का मतलब वही है कि आजकल धोखे में रखो, धोखा देना ही एक तरह से प्रेम है। एक वीडियो मैंने देखी थी आचार्य प्रशांत की, उन्होंने प्रेम की परिभाषा बताई थी, प्रेम है क्या। प्रेम आजकल प्रेम स्वार्थ है, प्रेम प्रेम नहीं है। प्रेम कहते हैं ना कि प्रेम निस्वार्थ होता है, लेकिन प्रेम जो है वो स्वार्थ है। आज का प्रेम बोलेंगे वो एक स्वार्थी प्रेम है। हमें कुछ ना कुछ सामने वाले से चाहिए होता है, इसीलिए हम उससे प्रेम करते हैं। चाहे उससे हमें पैसा चाहिए, चाहे उससे हमें शारीरिक भूख मिटानी हो, चाहे हमें किसी न किसी तरह का उससे अट्रैक्शन हो। जब तक सामने वाले से हमें कुछ ना कुछ मिल रहा है तभी तक हमारा प्रेम है। और जिस दिन ये मिलना बंद हो जाता है उस दिन हम एक को छोड़कर कोई दूसरा रास्ता पकड़ लेते हैं। आजकल आम सी बात हो गई है ना। आजकल हम देखते हैं शादी के करीब 10-12 साल 15 साल साथ रहने के बाद भी लोग डिवोर्स दे के एक नया जीवन साथी ढूंढते हैं और बोलते हैं कि यही मेरा सच्चा प्रेम था। अगर सही में वो सच्चा प्रेम था तो जिसके साथ तुमने पिछले 15 साल 20 साल बिताए वो क्या प्रेम था? 15 साल 20 साल के बाद तुम्हें समझ में आई और वो भी तो तुमने ही ढूंढा था। आजकल तो आम सी बात हो गई है ना, शादी करते हैं, शादी के बाद में उस समय पे बड़ी जीने मरने कस्में खाई होती है हमने कि मैं तुमसे प्रेम करता हूँ, तुम मुझसे प्रेम करती हो।
हम एक दूसरे के लिए ही बने हैं। शादी के कुछ साल बीतते हैं, उसके बाद ऐसा लगता है कि जहन्नुम सी बन गई हो, कि दुनिया का सबसे बुरा इंसान तू ही है। लड़का लड़की को कोसता है, पति पत्नी को कोसता है, पत्नी पति को कोसती है कि इस दुनिया में सबसे बुरा इंसान तू ही है, और पति पत्नी को बोलता है कि इस दुनिया में सबसे बुरी औरत तू ही है। क्या यही प्रेम है? प्रेम को हम समझे ही नहीं है। प्रेम, प्रेम क्या है? प्रेम की परिभाषा खासकर जो आजकल की जो हमारी मूवीज़ है ना, मूवीज़, फिल्मी दुनिया, फिल्मी दुनिया ने और प्रेम की परिभाषा खराब कर दी है। अब गाने देखिए, गाने कैसे बनते हैं, जो तुमको हो पसंद वही बात करेंगे, तुम दिन को कहो रात तो रात कहेंगे। ये प्रेम है। मतलब मुझे मालूम है कि सामने वाले में कमियां हैं, लेकिन मैं कमियों को नहीं बताऊंगा क्योंकि मैं उससे बेपनाह प्रेम करता हूं। तो ये तो धोखे में रखना हुआ ना, ये प्रेम कहाँ हुआ? और आजकल हम भी तो सामने वाले से ही चाहते हैं, हम चाहते हैं कि सामने वाला हमको धोखे में रखे, चाहे वो आदमी हो औरत हो। हम चाहते हैं सामने वाला हमको धोखे में ही रखे, हमारी बस हमेशा बड़ाई करता जाए, बड़ाई करता जाए, बड़ाई करता जाए, कभी भी हमारी बुराई ना करे। क्या ये प्रेम है? किसी के मुंह से सिर्फ अच्छा ही सुनना प्रेम है, या किसी को सिर्फ अच्छा ही बोलना प्रेम है? ये जो शायरों की दुनिया है, मतलब बोले तो जो जितने शायर निकलते हैं, जितने प्रेमी शायर होते हैं, उनका बोले तो घर इसी के बेस पे चलता है, झूठ के बेस पे चलता है। लोगों को प्रेम के नाम पर झूठ बेच बेच के अपना घर चलाते हैं। और फिल्मों में भी यही होता है, उनके जो गाने लिखे जाते हैं, सारे गाने जितने भी लिखे जाते हैं बोले तो सब लगभग झूठ ही होता है, उसमें सच क्या होता है। और उसी को जो हमारी आम जनता है, हम बोले तो उसको हम लोग हम लोग अपने अंदर उतार लेते हैं कि देखो यही प्रेम है, जो ये सामने वाला बता रहा है वही प्रेम है, कि जो तुमको हो पसंद वही बात करेंगे, तुम दिन को कहो रात तो हम रात कहेंगे। ये प्रेम है, इसको हम सच मान लेते हैं और उसकी वजह से हमारी जिंदगी जहन्नुम हो जाती है। मेरे मौसा जी ने एक छोटी सी घटना बताई थी, वो प्रेम पे आधारित ही है, जो मैं आप सबको बताता हूँ। उन्होंने एक छोटी सी घटना बताई थी कि एक बार की बात है, जब श्री कृष्ण जी रासलीला रचा रहे थे तो कोई एक गोपी थी, वो उस रासलीला में जाने के लिए आतुर थी। उसको उसके पति ने रोका, बोला कि तू नहीं जा सकती उसमें, मैं तेरा पति हूं, मैं तुझे आदेश देता हूं कि तू नहीं जा सकती। तो वो गोपी बोलती है अपने पति से कि तू मुझे रोक सकता है ना, तू मुझे रोक ले। वो उसे कमरे में बंद कर देता है। वो कमरे में बंद होती है, जमीन पे सो जाती है। जब वो सोती है तो उसकी आत्मा उठती है और श्री कृष्ण जी के जो गोपियों के साथ रासलीला रचा रहे थे कृष्ण जी, उसमें पहुंचती है और उसमें भाग लेती है। इतनी देर में उसका पति आता है, देखता है कि मेरी पत्नी के तो प्राण निकल गए, इसका शरीर ठंडा हुआ पड़ा है। वो कोसने लग जाता, हाय मैंने क्यों रोका, मैं जाने देता।
सुबह उस गोपी की अपने आप आंख खुलती है, क्योंकि उसकी आत्मा वापस उसके अंदर आ गई होती है। उसको बोलती है कि तूने मेरे शरीर को रोक रखा है, मेरा उनका प्रेम इस शारीरिक संबंध से बढ़कर है, मेरा उनका प्रेम शारीरिक नहीं है, मेरा उनका प्रेम आत्मा का प्रेम है। तो मुझे तू मेरे शरीर को तो तू रोक सकता है, मेरी आत्मा को नहीं रोक सकता। असल में ये है प्रेम। प्रेम की परिभाषा हमें श्री रामचंद्र जी और सीता माता ने बताई थी। प्रेम होता क्या है। जब पति को वनवास में जाना था तो पत्नी ने बिना किसी संकोच के, बिना किसी सवाल के उनके साथ जाने को तैयार हो गई, जबकि उनको मना किया गया था कि वनवास सिर्फ मुझे मिला है, तुम्हें नहीं मिला है, तुम राजमहल में रहो, मैं अकेला वनवास काट के आऊंगा। प्रेम उस छोटे भाई लक्ष्मण ने सिखाया, जिसने बोला कि अगर मेरा भाई वन में रहेगा तो मैं कैसे राजमहल में रह सकता हूं, तो वो भी उसके साथ गया। प्रेम उनके भाई भरत ने सिखाया। उन्होंने बोला जब मेरा भाई शासन नहीं कर सकता, मेरा भाई अगर चौदह वर्ष का वनवास काटेगा तो मैं भी चौदह वर्ष वन में ही रहूंगा। प्रेम तो वो है। प्रेम किसी को धोखे में रखना नहीं सिखाती है। प्रेम हमेशा सामने वाले को आगे बढ़ाना सिखाती है। जो मेरा सामने वाला है, मेरा मित्र है, मेरा मेरी पत्नी है या पत्नी का पति है, मेरा सामने वाला जो भी है, मैं इसको हमेशा धोखे में ना रखकर उसको उसकी सच्चाई दिखाऊं, उसको आईना दिखाऊं, ताकि वो तरक्की करे, वो मेरे से एक लेवल ऊपर जाए। क्योंकि हमारा किसी न किसी वजह से स्वार्थ होता है उस प्रेम में, इसलिए हम सामने वाले को हमेशा आईना नहीं दिखाते, क्योंकि हमारा प्रेम में कुछ ना कुछ स्वार्थ होता है, क्योंकि हम किसी न किसी स्वार्थ की वजह से प्रेम करते हैं, इसीलिए हम कभी सामने वाले को आईना नहीं दिखाते, चाहे वह स्वार्थ किसी भी चीज का हो। जो अनुज ने उस लड़की को मार के किया वो प्रेम नहीं था, उसे हम बीमारी बोल सकते हैं, स्वार्थ था, उसके प्रेम में स्वार्थ था। अगर प्रेम होता तो उसको जाने देता, वो प्रेम नहीं है। एक घटना देखी थी मैंने अपने पड़ोस में ही कहीं पे कि एक पति पत्नी की लड़ाई होती है और पत्नी कुछ समय के लिए मायके चली जाती है। उस पति से उसका वियोग बर्दाश्त नहीं होता है, वो फांसी लगा के अपने आप को मार लेता है। ये प्रेम है? अपने आप को मारना प्रेम है? सामने वाले को मारना प्रेम है? प्रेम को हमने बहुत ही छोटा शब्द बना दिया है। प्रेम कभी मारना नहीं सिखाता, प्रेम कभी किसी को धोखे में रखना नहीं सिखाता, प्रेम सिर्फ प्रेम करना सिखाता है। प्रेम में बंदिशें नहीं होती, प्रेम एक बंधन नहीं होता। आजकल प्रेम क्या है? बंधन है। मैं अगर किसी से प्रेम करता हूं तो वो मेरे सामने ही रहना चाहिए, वो किसी और से बात नहीं करना चाहिए, ये प्रेम होता है। कुछ समय के लिए अगर वो मेरे आंखों से ओझल हो गया तो मुझे बेचैनी होने लग जाती है कि भाई वो कहीं किसी और के साथ में तो नहीं है, वो किसी और से बात कर रहा है या कर रही है, क्यों कर रही है, उसने मुझे क्यों नहीं बताया। हमने बांध लिया है, आजकल के रिश्तों को हमने जंजीरों से बांध लिया है। प्रेम नहीं है ये, ये स्वार्थी प्रेम है जिससे हमारा जीवन और अस्त व्यस्त हो रहा है। अगर हम सही में किसी से प्रेम करते हैं ना, तो उसे पूरी आज़ादी देनी चाहिए और सबसे पहले इंसान को अपने आप से प्रेम करना चाहिए। अरे जो अपने आप से प्रेम ना कर सका वो किसी और व्यक्ति से कैसे प्रेम कर पाएगा। अगर वो लड़का अनुज अपने आप से प्रेम करता तो उसे शायद उस लड़की की भी उतनी आवश्यकता नहीं पड़ती। वो गई छोड़ के किसी और के साथ में, कोई बात नहीं, उसे अपने आप से प्रेम था। उसने एक जीवन तो नष्ट किया, उसके साथ साथ अपना जीवन भी नष्ट कर लिया, क्योंकि उसे अपने आप से प्रेम नहीं था। तो इंसान को सबसे पहले अपने आप से प्रेम करना सीखना चाहिए। आजकल जहां कोई किसी को छोड़ के चला जाता है तो सामने वाला किसी वियोग में जाके अपने आप को नाश कर लेता है। प्रेम करो, सबसे पहले अपने आप से प्रेम करो, जिससे कि आप अपने आप को ना नुकसान पहुंचा पाओ। अगर प्रेम ही करना है तो सबसे पहले आप अपने आप से प्रेम करो, फिर किसी और से करो। जब आप अपने आप से प्रेम करने लग जाओगे तो कभी अपने आप को नुकसान नहीं पहुंचाओगे। उसी तरह से जब आप दूसरों को प्रेम करोगे ना, तो दूसरों को नुकसान कभी नहीं पहुंचाओगे। वो प्रेम नहीं है कि अगर सामने वाले ने मुझसे प्रेम नहीं किया तो मैं उसको मार दूं, या सामने वाला अगर मुझसे प्रेम नहीं करता है तो मैं उससे प्रेम क्यों करूं, या सामने वाला मुझसे प्रेम नहीं करता है या करती है तो वो किसी और से प्रेम करने लायक रहेगी नहीं। ये प्रेम नहीं है। हम फोर्स करने लग जाते हैं, अगर मैं तुझसे प्रेम करता हूं तो तुझे ही मुझसे प्रेम करना चाहिए, क्योंकि मैं तुझसे बेपनाह प्रेम करता हूं। ये थोपा जाने वाला प्रेम है, ये प्रेम नहीं है। वो कहते हैं ना कि प्यार अंधा होता है, प्रेम अंधा होता है। प्रेम कभी अंधा नहीं होता। ये सब फिल्मी बातें हैं कि प्रेम अंधा होता है। जो लोग अंधेपन में प्रेम करते हैं ना, वही कुछ समय के बाद पछताते हैं कि मैंने ऐसा प्रेम किया क्यों। और जो लोग सोच समझ के प्रेम करते हैं वो उनका जीवन संवर गया होता है प्रेम के बाद में, क्योंकि वो प्रेम का मतलब जानते हैं। अक्सर हम सबके मुंह से सुनते हैं कि प्रेम अंधा होता है, इसलिए तो बस किसी से भी हो जाता है। वो प्रेम नहीं होता है, उसे हम अट्रैक्शन बोलते हैं कि मुझे उसकी चीज अच्छी लगी तो मुझे उससे प्रेम हो गया, क्योंकि उसकी मुझे वो चीज अच्छी लगी इसीलिए मुझे उससे प्रेम हो गया, उस अच्छेपन की वजह से मुझे उससे प्रेम हुआ था। जो लोग भी सोच समझ के किसी से प्रेम करते हैं तो उसको आजकल स्वार्थी बोला जाता है कि अरे उसने तो अपना फ्यूचर देखा इसीलिए उसने उससे शादी कर ली, उसने उसके साथ अपना भविष्य देखा, उसने देखा कि वो पैसे वाला है या पैसे वाली है इसीलिए वो उसके साथ हो लिया।
प्रेम ये नहीं बोलता कि आज तेरे पास पैसा है तो मैं तुझसे प्रेम करूं और कल तेरे तेरे हाथ से और कल तेरे हाथ से पैसा चला जाएगा तो मैं तुझे छोड़ दूंगा या छोड़ दूंगी। प्रेम तो वो है कि तू जिस तरह का है, जैसा भी है, मैं तुझसे प्रेम करूंगा, लेकिन झूठा प्रेम नहीं करूंगा। तू जैसा है तुझे मैं बताऊंगा, तुझे मैं आगे बढ़ाता रहूंगा, तेरे अंदर जो जो कमियां हैं वो मैं बता के मैं चाहूंगा कि तू मुझसे भी ऊपर उठ। आजकल का प्रेम धोखा है। हम चाहते ही नहीं कि सामने वाले को हम उसका आईना दिखाएं। क्यों? क्योंकि अगर सामने वाले को आईना दिखाया तो शायद वो कल को मुझसे बड़ा बन सकता है, मुझसे बड़ा हो सकता है, तो मैं उसको क्यों बड़ा बनने दूं। सामने वाले भी यही चाहता है, वो मुझसे झूठी बोलता रहे। लड़का लड़की से चाहता है वो हमेशा मेरी तारीफ ही करे, उसके सामने में मैं हमेशा हीरो बन के रहूं। और वैसे ही लड़की भी लड़कों से चाहती है कि मैं हमेशा उसके सामने उसकी हीरोइन बन के रहूं, हमेशा वो मुझे परियों की रानी बोले, हमेशा वो मुझे सुंदर बोले, खूबसूरत बोले। लड़का चाहता है मुझे हैंडसम बोले। ये तो ये तो झूठ के ऊपर बुना गया प्रेम है, प्रेम होता ही नहीं है। सामने वाला मोटा है या मोटी है, लेकिन हम बोलते हैं नाना तुम कहाँ मोटा हो, तुम कहाँ मोटी हो, तुम तो दुनिया के सबसे पतले इंसान हो। सबसे बड़ा झूठ, क्योंकि हम झूठ सुनना चाहते हैं। जहाँ तक मैंने सुना है, जहाँ तक मैंने पढ़ा है, जहाँ तक मैंने कुछ चीज़ें देखी है, तो उसके आधार पर मैं यही मानता हूँ कि प्रेम किसी को धोखे में रखना नहीं सिखाता। आप अगर किसी से सच्चा प्रेम करते हो तो उसको आज़ादी दो। अगर सामने वाला आपसे प्रेम नहीं कर रहा है तो ये ज़रूरी नहीं है कि सामने वाला भी आपसे प्रेम करे, उसको आप जाने दो। अगर उसको कहीं और किसी और से प्रेम है तो उसको उसके पास जाने दो, यही तो आपका प्रेम है। उसको बांधना प्रेम नहीं है कि आपने उससे बेपनाह प्यार किया, उसने आपसे प्रेम नहीं किया तो आपने या तो अपने आप को मार दिया या उसको मार दिया। ये प्रेम बिल्कुल नहीं है। आप उससे प्रेम करते हो ना तो उसको वहां जाने दो जहां उसको जाना है। प्रेम को जंजीर मत बनाओ। रिश्तों को हमने जंजीर की तरह बना दिया है। कहाँ जाना, कहाँ आना, किससे मिलना, किससे बात करना, क्यों करना, ये रोक टोक की वजह से ही हमारे रिश्ते खराब होते हैं। प्रेम भरोसा है, भरोसा करना सीखो। अपने पार्टनर पर हमें भरोसा होना चाहिए अगर हमें उससे प्रेम है। जहां आजकल जहां थोड़ा सा भी अपने आंखों से ओझल हुआ हमारा साथी, तो हमारे दिमाग में कई सारे सवाल दौड़ने लग जाते हैं, हम रह नहीं पाते उसके बिना। तो ये प्रेम नहीं है, ये ज़रूरत है। ज़रूरत को नाम आपने प्रेम का दे दिया है। अगर आपको सही में प्रेम है उससे, तो सामने वाले को आज़ादी दो, उसको जीने दो, वो जिस तरह से जीना चाहता है उसे उसी तरह से जीने दो। सामने वाले को आप पसंद नहीं है, उसको एक्सेप्ट करोगे सामने वाले को आप पसंद नहीं है, वही तो प्रेम है। ये वीडियो आप सबको कैसा लगा आप सब कमेंट करके ज़रूर बताएं। और ऐसा किसी को भी लग रहा है कि अगर मैंने कुछ मैंने अगर गलत परिभाषा दी है प्रेम की तो आप मुझे कमेंट कर कर बता सकते हैं, अपना राय दे सकते हैं। ये जो भी मैंने वीडियो में बोला है ये एक्चुअल में मेरी राय है और मैंने कुछ वीडियोस ऐसे देखे थे जिससे लगा कि मुझे बोलना चाहिए, क्योंकि मैं बोलना चाहता था इस विषय पर, तो इसीलिए मैंने ये वीडियो बनाई है। अगर आप सबको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, मेरे वीडियो को लाइक करें और इस वीडियो को शेयर ज़रूर करें और अपना ओपिनियन ज़रूर इस वीडियो के कमेंट में दें।